जी हाँ, नमस्कार, स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से आपके अपने the knowledge guru के इस यूट्यूब चैनल पर। तो जी हाँ, अभी अभी आई है बड़ी खबर। आपको बता दें, हरियाणा सरकार की ओर से तीन नई घोषणाएं की गई हैं, दिशा निर्देश जारी किए गए हैं। वहीं गांव के लिए आई है बड़ी खुशखबरी, जानेंगे इस वीडियो में, तो वीडियो को पूरा ज़रूर देखें। वहीं आपको बता दूं, अगर आप पहली बार चैनल पर हैं तो चैनल को भी आप सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ज़रूर दबाएँ ताकि लेटेस्ट वीडियो सबसे पहले मिले। और वहीं वीडियो शुरू होने से पहले इस वीडियो को एक प्यारा सा लाइक कर दें और इस वीडियो पर इसे शेयर ज़रूर करें। तो चलिए वीडियो को शुरू करते देखते हैं क्या घोषणाएं हुई हैं। देख सकते हैं हरियाणा सरकार की ओर से सोनीपत के 30 गांवों के लिए किसानों को नए खरीद केंद्रों की दी है सौगात। यहाँ पर बड़ी खबर है, आपको बता दें मार्केट बोर्ड की ओर से सोनीपत के करीब 30 गांवों के किसानों के लिए राहत भरी खबर है। अब उन्हें गेहूं की फसल बेचने के लिए अब दूर दराज क्षेत्रों पर नहीं जाना पड़ेगा। वहीं सोनीपत में जो 30 गांव हैं वहां पर किसान अब गांव हुल्लाहेड़ी में नए खरीद केंद्र में अपनी फसल ले जा सकेंगे। और जो मार्केट कमेटी है, बोर्ड है, उन्होंने 4 एकड़ ज़मीन को 33 वर्ष के लिए पट्टे पर ली है। तो जी हाँ, बड़ी खबर है आप सभी के लिए, देख सकते हैं। वहीं सीएम manohar lal khattar ने इसकी की है घोषणा। तो आप सभी के लिए देख सकते हैं गांव हुल्लाहेड़ी में ये खरीद केंद्र की स्थापना होगी। और इसी के साथ जो अगली बड़ी खबर है, घोषणा है, आपको बता दें, देख सकते हैं रिटायर्ड कर्मियों और उनके जो आश्रितों का भी होगा कैशलेस इलाज। यहाँ पर देख सकते हैं 5 लाख रुपए तक के खर्च की ऊपरी सीमा भी हटाई गई है। और नए साल से लागू होगी योजना, लाभार्थियों को डिजिटल डाटाबेस तैयार कराएगी सरकार। और प्रदेश सरकार के इस फैसले से 18 लाख परिवारों को होगा इसका फ़ायदा। आपको देख रहे होंगे आप सभी लोग, प्रदेश में सरकारी कर्मचारियों की तर्ज पर अब सेवानिवृत्त कर्मचारियों और उनके आश्रित भी कैशलेस इलाज अब करा सकेंगे। इलाज पर 5 लाख रुपए तक के खर्च की ऊपरी सीमा को भी हटा दिया गया है। और नए साल से पेंशनर्स इस योजना का भी लाभ उठा सकते हैं, देख सकते हैं। और इसी के साथ जो अगली घोषणा है, आपको बता दें Motilal Nehru school of sports Rai Sonipat में कक्षा चौथी में प्रवेश के लिए शैक्षणिक सत्र 2021-22 के लिए आवेदन पत्र जमा करने की अंतिम तिथि 14 जनवरी 2021 हो गई है। और लेट फीस के साथ 29 जनवरी। अधिक जानकारी के लिए यहाँ पर आप इस वेबसाइट पर जाकर विजिट कर सकते हैं। और अगर लेट फीस होगी तो आपको यहाँ पर जो लेट फीस पड़ेगी तो आप यहाँ पर 29 तारीख तक, यहाँ पर जनवरी तक आवेदन कर सकते हैं। तो जी हाँ, इस वीडियो में इतनी थी जानकारी। अगर आपको जानकारी अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक करें, शेयर। धन्यवाद, जय हिंद।